Hello Friends, Namaste, Good Morning. Kaise hain aap sbhi log? मैं डॉक्टर संगीता स्वागत करती हूँ आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel RS Women's Health पर। Friends, पिछले वीडियो में हमने जाना था कि Pregnancy के 13वें सप्ताह में हमारी बॉडी में क्या बदलाव होते हैं, हमारे बेबी में क्या बदलाव होते हैं और इस हफ्ते हमें अपना कैसे ख्याल रखना चाहिए, इस बारे में हमने डिटेल में बात की थी। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि liver का साइज क्यों बढ़ जाता है, इसके क्या कारण होते हैं, इसके क्या लक्षण होते हैं, इसमें हम क्या टेस्ट करवा सकते हैं। आज हम इसी टॉपिक पर डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। जब भी आप अपने डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो आपको बताते हैं कि आपके liver का साइज बढ़ा हुआ है या फिर आपके liver में सूजन है, या फिर आप जब भी अपना अल्ट्रासाउंड कराते हैं तो उसमें ये आता है कि आपको हेपेटोमेगली है। ये जो liver का साइज है ये क्यों बढ़ जाता है, हम इसके बारे में जानेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे कि liver कैसा होता है। liver एक बेड्स शेप का एक ऑर्गन रहता है जो हमारे पेट के दाईं तरफ हिस्से में पसली के ठीक नीचे सेटलमेंट होता है। हमारे जो liver का साइज रहता है ये हमारे बॉडी साइज के ऊपर डिपेंड करता है और सेक्स के ऊपर डिपेंड करता है। जैसे अगर हमारे बॉडी का साइज ज़्यादा है तो हमारे liver का साइज भी ज़्यादा होगा। हमारे जो liver का कलर रहता है वो डार्क ब्लू कलर का या फिर ब्राउनिश कलर का होता है। liver रेड कलर का नहीं होता है। हमारे जो liver का वेट रहता है वो लगभग 1200 ग्राम या फिर 1.25 किलो के आसपास होता है। अब हम जानेंगे कि liver का साइज क्यों बढ़ जाता है, इसके क्या कारण रहते हैं। हमारे जो liver का साइज बढ़ने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं और जो हेपेटोमेगली है ये हमें इंडक्शन करता है या हमें बताता है कि हमारे liver का साइज बढ़ा हुआ है। लेकिन ये जो हेपेटोमेगली है ये हमें वास्तव में ये नहीं बताता है कि हमारे जो liver का साइज है वो क्यों बढ़ा है। हमारे जो liver का साइज है उसके बढ़ने का जो सबसे मेन कारण हो सकता है वो है वायरल इन्फेक्शन। ये आपके एक्यूट क्रॉनिक वायरल इन्फेक्शन हो सकते हैं या फिर वायरल इन्फेक्शन हो सकता है।
अगर आपका जो liver का साइज़ बढ़ा हुआ है इन्फेक्शन के चलते, तो ये आपको हेपेटाइटिस ए के चलते हो सकता है, बी के चलते हो सकता है, सी के चलते हो सकता है और हेपेटाइटिस ई के चलते हो सकता है। जो हेपेटाइटिस ए और हेपेटाइटिस ई रहते हैं ये वाटर बॉर्न डिजीजेज रहती हैं। जब भी हम इन्फेक्टेड पानी लेते हैं या हम दूषित जल लेते हैं तो उसके चलते हमें liver में सूजन आ जाती है और liver में इन्फेक्शन हो जाता है। हेपेटाइटिस बी और सी ये हमें इन्फेक्टेड फूड की वजह से होता है, तो अगर हम इन्फेक्टेड फूड लेते हैं तब भी हमारे liver में इन्फेक्शन हो सकता है और हमारे liver में सूजन हो सकता है। इसके साथ टॉक्सिन्स एक जो कारण है वो टॉक्सिन्स है। अगर हम बहुत ज़्यादा अल्कोहल ले रहे हैं, स्मोकिंग कर रहे हैं, ड्रिंक कर रहे हैं, तो ऐसी कंडीशन में भी हमारे liver का साइज़ बढ़ सकता है। इसके साथ अगर आपको ट्यूमर है, ये ट्यूमर कैंसरियस हो सकते हैं, नॉन कैंसरियस भी हो सकते हैं, तो भी आपके liver का साइज़ बढ़ सकता है। अगर आपके liver में एब्सेस है, आपके liver में कोई सिस्ट है, तो ऐसी कंडीशन में भी आपके liver का साइज़ बढ़ सकता है, then आपके liver में सूजन आ सकती है। अब हम जानेंगे कि इसके क्या सिम्टम्स होते हैं। आपके जो liver का साइज़ है वो अगर धीरे धीरे बढ़ रहा है तो सिम्टम्स कम आएंगे और सिम्टम्स लेट आएंगे। अगर आपके जो liver का साइज़ है वो अचानक से बढ़ा हुआ है तो ऐसी कंडीशन में आपके जो सिम्टम्स हैं वो ज़्यादा आएंगे और जल्दी आएंगे। जो कॉमन से सिम्टम्स रहते हैं वो हैं कि आपके पेट के दाईं तरफ हिस्से में दर्द हो सकता है और आपके पेट में टेंडरनेस रह सकता है, आपके पेट के दाईं तरफ हिस्से में खिंचाव रह सकता है। इसके साथ हमारे जो liver के साइज़ बढ़ने पर जो सिम्टम्स आते हैं वो किस बीमारी के चलते आए हैं, सबसे मेन जो सिम्टम्स हैं वो इस पर डिपेंड करते हैं कि आपको जो क्या बीमारी हुई है जिसकी वजह से आपके liver का साइज़ बढ़ा है, तो सिम्टम्स उसी से रिलेटेड आएंगे। अब हम जानेंगे कि liver का साइज़ बढ़ने पर हम क्या टेस्ट करवा सकते हैं। सबसे पहला जो आप अपने डॉक्टर के पास जाते हैं तो वे आपका एक फ़िज़िकल एग्जामिनेशन करते हैं। उसके चलते आपके पेट के जो दाएं तरफ का हिस्सा होता है उस पर ये एग्जामिन करते हैं कि आपके liver का साइज कैसा है, आपके liver में कोई टेंडरनेस है या फिर जो liver की कंसिस्टेंसी है वो किस प्रकार की है। इसके साथ आपका एक अल्ट्रासाउंड करवा सकते हैं डॉक्टर, ये इजीली हर जगह पे अवेलेबल रहता है और अल्ट्रासाउंड में कोई भी पेन नहीं होता है।
ये अल्ट्रासाउंड में लगभग आपको 90 to 95% ये पता चल जाता है कि आपके liver में क्या प्रॉब्लम है, आपके liver का साइज क्यों बढ़ा हुआ है। इसके साथ डॉक्टर आपके कुछ ब्लड टेस्ट करवा सकते हैं। इसमें आपका जो सबसे पहला टेस्ट रहता है वो है लीवर फंक्शन टेस्ट, और इसके साथ आपका टोटल ल्यूकोसाइट काउंट करवा सकते हैं जिसे हम TLC बोलते हैं। इसमें आपका इन्फेक्शन पता चलता है कि आपके ब्लड में कितना इन्फेक्शन है। अगर आपके ब्लड टेस्ट में और अल्ट्रासाउंड में भी ये क्लियर नहीं हो पा रहा है कि आपके liver का साइज क्यों बढ़ा है, तो फिर डॉक्टर आपका एक CT scan करवा सकते हैं। CT scan में अगर आपके liver में कोई ट्यूमर है, एब्सिस है, सिस्ट है, तो ये आपका CT scan में क्लियर हो जाता है, जो कि हमें ब्लड टेस्ट और अल्ट्रासाउंड में क्लियर नहीं हो पाता है। अगर आपके CT scan में भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही है या फिर डॉक्टर को कुछ डाउट रहता है CT scan में भी, तो फिर आपका एक और टेस्ट हो सकता है, ये है लीवर बायोप्सी टेस्ट। इसमें आपका पेट के दाईं तरफ हिस्से में डॉक्टर आपके कट लगा के एक liver का छोटा सा हिस्सा निकालकर उसकी जांच के लिए भेज सकते हैं। तो इसमें आपकी जो भी प्रॉब्लम्स रहती हैं वो सारी क्लियर हो जाती हैं और आपका ये डायग्नोस हो पाता है कि आपके जो liver का साइज है वो क्यों बढ़ा हुआ है, और उसी के आधार पे आपका ट्रीटमेंट स्टार्ट हो जाता है। तो दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया होगा, और वीडियो अगर पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें, then हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आगे मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ में और एक नई नॉलेज के साथ में। तब तक के लिए बस इतना ही है।